सतपुते साहब, हफ्ते बहुत अच्छे मूव्स एंजॉय करें। मेरे ख्याल से सबको सरप्राइज करा जब ये बाजार सब 19,000 से 21,000 की जर्नी इतने छोटे स्पैन ऑफ टाइम में पार कर गया। अब रीअसेस कर रहे हो क्या? आज सुबह से बड़ी वॉलेटिलिटी आ रही है, बड़ी खबरें अभी सामने लगी हुई हैं, इस हफ्ते की शेड्यूल्ड हैं। इस वॉलेटिलिटी को आप कैसे रीड कर रहे हो? सब कहते हैं बाय ऑन डिप्स का टेक्सचर है, क्या कंफर्ट वाकई है? ये जो डिप्स आता है आप एंटर कर पाते हो या अभी थोड़ी सी नर्वसनेस आ रही है?
जी।
और डेविल्स एडवोकेट प्ले करो तो क्या चैलेंजेस हैं? क्या लग रहा है अपसाइड कैप हो रही है?
First of all Ashish ji, good afternoon and good afternoon everyone. Ashish ji देखिए, अगर आप निफ्टी की बात करें या बैंक निफ्टी की बात करें तो मुझे लगता है इंडेक्स स्लाइटली ओवरबॉट है। काउंटर अगर आप ओवरबॉट स्ट्रक्चर में जनरली होता क्या है कि एक तो करेक्शन या कंसोलिडेशन, और हम लोग करेक्शन में नहीं है, हम कंसोलिडेशन में है। And when we are into consolidation हमें ये कहना पड़ता है कि काउंटर में तेजी होगी, तो काउंटर जहां जहां करेक्ट होंगे वहां पे हमें बाय ऑन डिप की स्ट्रेटेजी रखनी है। तो ये जो करेक्शन नहीं है, कंसोलिडेशन है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे जो स्ट्रेंथ है मार्केट में वो बनी रहेगी, स्ट्रेटेजी है वो बाय ऑन डिप की रहेगी। अगर निफ्टी की बात करें तो मुझे लगता है 20,800 इसका सपोर्ट है। अगर 20,800 निफ्टी स्पॉट में अगर ये वायलेट होता है, टूटता है, तो फिर मुझे लगता है 300 पॉइंट का फॉल आ सकता है, जिसके चांसेस बहुत कम है। हालांकि मुझे लगता है कि 21,000 को पार करेगा। आज देखिए 21,000 को टेस्ट करने के बाद स्पॉट में थोड़ा कूल ऑफ हुआ, जैसे ही 21,000 को पार करेगा मुझे लगता है 21,200, 21,250 तक की एक strong short covering rally Nifty में मिलेगी।
21,200 को पार करा तो एक बढ़िया और एग्रेसिव मंदी के सौदे कटते हुए नजर आए, शायद शॉर्ट कवरिंग इस बाजार को और तूल देती हुई नजर आए। खैर वो कंडीशनल हो गया। चलिए सवाल जवाब के सिलसिले की तरफ बढ़ा जाए। आज हावड़ा, उसके बाद रुड़की और फिर कानपुर भी जाना है। सब आपको आपकी स्क्रीन पे रेडी नजर आएंगे। सबसे पहले हावड़ा चला जाए, ललिता लोहिया जी स्क्रीन पे। ललिता मैम नमस्ते, good afternoon. Lalita ma'am, Howrah में कब से share bazaar में जुड़े हुए हो, कितना समय हो गया?
सर मेरे को फोर इयर्स हो गए।
फिर से बोलो।
फोर इयर्स हो गए सर।
चार साल हो गए, तो, तो कोविड से पहले से आप हो?
हाँ हाँ सर, मेरा शादी कोविड से जस्ट पहले ही हुआ था।
हाँ, शादी हुई और कोविड हो गया।
हाँ सर।
हाँ, तो अच्छा है, टाइम स्पेंड करने को मिला होगा हस्बैंड के साथ।
हाँ सर, अच्छे से।
तो ललिता मैम, चार साल का सफर कैसा रहा?
सर बहुत अच्छा रहा।
और कैसे स्टॉक चुनते हो आप, कैसे डिसाइड करते हो, मतलब खुद ही चुन रहे हो?
हाँ, कुछ कभी कभी मैं अपने फादर इन लॉ या हस्बैंड की हेल्प ले लेती हूँ।
हम्म, तो वो सब भी एक्टिव हैं Stock Market में?
हाँ, वो काफी टाइम से है, मैं लास्ट टू इयर्स से हूँ।
आ, अभी अभी तो चार साल बोला था आपने।
चार साल से मैं हावड़ा में हूँ मतलब share market
अच्छा चार साल से हावड़ा में हो दो साल से share bazaar में हो।
हाँ सर।
हाँ ओके। ललिता मैम पहला सवाल कौन सा?
सर मैंने I R F C share लिए थे पैंतीस सौ ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ से।
हम्म, हम्म। क्या पूछूँ? एक तो कंग्रेचुलेशंस आपको बहुत ही बढ़िया रिटर्न मिल रहे हैं।
Thank you sir.
क्वांटिटी भी डिसेंट है। क्या पूछूँ? मुनाफा बांधना है बने रहना है और ऐड करना है ऐसा पूछूँ कुछ और पूछूँ?
सर मेरे को दोनों तीनों ही जाना है कि मैं इनको लॉन्ग टर्म से के लिए रखना चाहती रखना मतलब आगे रखूँ या फिर क्या करना है मेरे को जिससे मेरे को अच्छा बेनिफिट मिल जाए।
हम्म सत्य साहब क्वांटिटी ठीक है साढ़े तीन हज़ार और बढ़िया भाव पे छब्बीस रुपए पे खरीदा हुआ बयासी पे खड़ा है। और कंसोलिडेशन के बाद फिर चलने की तैयारी कर ली आज बहुत अच्छे मूव्स दिखा रहा है। रखे रहा हूँ क्या? क्या टारगेट्स हैं आपको अब तक अभी चार्ट्स पे क्या नज़र आ रहा है?
देखा गया आज, आज अगर आप डेली चार्ट देखो तो बहुत क्लियर इंडिकेशन मिलता है कि इट्स अ बाय। तो यहाँ पे देखिए ऑलरेडी पोजीशन है एग्जिस्टिंग, तो मेरे हिसाब से उन्हें रखना चाहिए, पोजीशन में बने रहना चाहिए। जो नया स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा 75 के आसपास, 75 का स्टॉप लॉस रखे और बने रहे इस पोजीशन में। मुझे लगता है एक बार के लिए 95 टू 100 इस लेवल को दस्तक देगा, जहाँ पे आप एटलीस्ट पार्शियल प्रॉफिट यानी 50% प्रॉफिट बुक कर सकते हो।
पचास परसेंट प्रॉफिट उन लेवल्स पे अभी तो कुछ नहीं अभी तो होल्ड करना है बढ़िया तरीके से। ये किसका आइडिया था आईआरएफसी आपका हस्बैंड का या फादर इन लॉ का? नहीं ऑडियो नहीं आया।
फादर इन लॉ का था सर।
अरे वाह फादर इन लॉ ने कोई अगला स्टॉक बताया क्या आपको?
हाँ उन्होंने मेरे को तीन शेयर बताए थे दो में दो उन्होंने मेरे को सजेस्ट किए थे।
अभी पूछूँ नहीं पूछूँ पता नहीं चलिए छोड़ देता हूँ मैं। बढ़िया होपफुली वो भी अच्छे स्टॉक्स होंगे। नुपुर मैम के पास रुड़की जा रहा हूँ नुपुर अरोड़ा स्क्रीन्स पे। नुपुर मैम क्या करते हो आप रुड़की में और आप share bazaar से जुड़े हुए कितना समय कितना टाइम हो गया आपको?
सर अभी तो हाउस वाइफ हूँ। Earlier I was doing job teaching में, बट अभी I have shifted to this trading part. So
तो नहीं तो आप ट्रेडिंग पार्ट एज इन आप दिन भर स्क्रीन के सामने रहते हो खरीद फरोख्त चलती रहती है या खरीद के रख के भूल जाते हो?
sir, earlier I was doing this F&O, but now I have stopped doing that. बहुत सारा लॉस हो गया, <laughs> तो now I have changed to this uh, share trading.
हम्म।
तो अब इसके अंदर uh, बस from last one year.
और ट्रेडिंग मतलब इस शेयर ट्रेडिंग मतलब आप खुद अपने स्टॉक्स चार्ट दे के चूज़ कर रहे हो?
No sir, no sir, from CN आपके चैनल से भी कुछ कुछ हस्बैंड हस्बैंड से, कुछ फ्रेंड से।
फिर चैनल अच्छा कर रहा है कि हस्बैंड के आइडियाज़ अच्छा कर रहे हैं?
इससे चैनल बहुत अच्छा कर रहा है।
हस्बैंड ऑफ़िस गए हुए हैं क्या?
<laughs> Yes sir.
हाँ तो <laughs> नुपुर मैम पहला सवाल कौन सा?
Sir, uh, first question is um, uh, after this IPO released of Tata Tech, I have taken uh, around 20 uh, shares uh, in 13 13 1313.
hmm.
So I want to know, uh, should I go for averaging or uh, should I exit rate to rate?
Rate to rate thirteen thirteen मतलब यहाँ से साठ सत्तर रुपये ऊपर ही आएगा आपका तो भाव प्लस दलाली। सत्य साहब भाई लिस्टिंग गजब की हुई उसके बाद एंटर करा। अब बहुत ज्यादा चार्ट तो मिलेगा नहीं आपको टेन्योर के लिहाज से, जो भी है उससे कुछ समझ में आ रहा है कैसा लग रहा है टाटा टेक्नोलॉजीज?
है नहीं या जी
ऐसा बहुत ज्यादा सिंक नहीं करा है बाजार एक्सपेक्टेशन से। सतपुते साहब बहुत अच्छी लिस्टिंग हुई और उसके बाद ऐसा कोई सिंक नहीं करा है।
जी
वो ये जो तेरह सौ चौदह सौ का माल बारह सौ साढ़े बारह सौ आके होवर अराउंड कर रहा है, इतना तो ठीक है, कंसोलिडेट कर रहा है लार्जली।
आशीष जी देखिए, अगर आप ओवरऑल टाटा ग्रुप की कंपनीज देखें तो जितने भी लिस्टिंग किए हुए शेयर्स है वहां पे जब जब करेक्शन आया वहां पे एक बाइंग ही उमड़ के आई है।
हम्म।
और अगर आप टाटा ग्रुप ओवरऑल देखें, एक टीटीएमएल छोड़ो, लेकिन टाटा ग्रुप ओवरऑल अगर आप देखें तो वहां पे आप देखिए ऑल टाइम हाई पे सब चल रहा है। तो ये आपका एक ट्रैक रिकॉर्ड ही कहता है कि ये काउंटर होल्ड करने लायक है। जिनके पास नहीं है उनके लिए अपॉर्चुनिटी है। प्रोबेबली थोड़ा सा वक्त मिलेगा, थोड़ा देना पड़ेगा आपको, लेकिन इवेंचुअली आई थिंक उन्हें एक अच्छा मुनाफा होगा। तो मैं तो डेफिनेटली कहूंगा चार्टिकली थोड़ा साइड पे रखे, लेकिन मेरे हिसाब से Tata technology is a clear cut hold. In fact जिन्हें एक्यूमुलेट करना है उनके लिए अपॉर्चुनिटी है।
तो मैम को जस की तस पोजीशन बनाए रखनी है, घबराने की जरूरत है नहीं। टाटाज इवेंचुअली कमा के देंगे ही ऐसा।
या जी बिल्कुल सही आशीष जी।
और अभी तो फर्दर ऐड करने का मन नहीं बना है ना, अभी तो कोई मीनिंगफुल डिप आया ही नहीं है।
हाँ मिस देखिए मुझे लगता है ये 1150, 1200 इसके नीचे तो नहीं जाना चाहिए, यहाँ पे कंसोलिडेट होगा। और यही सेम पैटर्न हमने पहले भी देखा था, टीसीएस के टाइम पे भी देखा था, तो टाटा मोटर के टाइम देखा था। कितने लोगों ने टाटा मोटर 200 के लेवल पे निकल गए और आज देखिए भाव क्या है। तो ऐसा नहीं है कि ये काउंटर जनरली कंसोलिडेट होते हैं, यहाँ पे बड़े आप कह सकते हैं कि एक्यूमुलेशन के लिए इसका, इसमें थोड़ा वक्त लगता है, जो कि हमें एज ए इन्वेस्टर देना चाहिए।
हम्म, इंटरेस्टिंग। ठीक है, तो मैम होल्ड करेंगे। नूपुर मैम, अगली क्वेरी के लिए लौटता हूं आपके पास। पहले कानपुर जा रहा हूं और कानपुर से मुआजमा जी स्क्रीन पे।
जी।
मैंने प्रोनाउंस सही करा?
मुआज़मा।
मुआजमा।
यस।
मुआजमा ma'am, hi, good afternoon. मुआजमा मैम, आप कानपुर में क्या करते हो और पहली क्वेरी कौन सी सतपुते साहब के लिए?
सर मैं कानपुर में, कानपुर तो मेरा होम टाउन है, मैं जॉब करती हूँ गुड़गांव में। और अभी नहीं, अभी मैं कानपुर में हूँ।
तो अभी आप गुड़गांव में हो?
Actually I become a mother recently, so अभी मैं मैटरनिटी लीव पर हूँ।
अरे वाह, हार्टिस्ट कंग्रेचुलेशंस। तो जॉब के साथ साथ share bazaar में इन्वेस्टमेंट चलते रहते हैं।
जी जी बिल्कुल।
मुआजमा मैम, पहला सवाल कौन सा?
अ, पहला सवाल है सर, एक्चुअली मैंने अ, एक साल से इन्वेस्टिंग स्टार्ट की है सीएनबीसी आवाज की थ्रू ही, और मैंने काफी सारे शेयर ले रखे हैं। इसमें स्कैफलर है और और भी शेयर्स हैं, बट सुजलॉन एनर्जी जो मैंने लिया है वो इट्स नॉट परफॉर्मिंग वेल। मैंने अभी रिसेंटली एंटर किया है, तो मुझे उसमें क्वेरी है कि वो मैंने हाँ सुजलॉन एनर्जी थर्टी एट के प्राइस पे लिया है, सॉरी फोर्टी के प्राइस पे लिया है, अराउंड थ्री हंड्रेड क्वांटिटी। तो मुझे अभी ये सुनने में आ रहा है कि पावर सेक्टर बहुत अच्छा कर रहा है एंड पावर सेक्टर में power energy बहुत आर डूइंग वेल, तो मुझे कितना मैं ऐड कर सकती हूँ या निकल सकती हूँ uh, या फ्यूचर के लिए इसको सिक्योर कर सकती हूँ, तो वो जानना है मुझे।
हम्म। सुजलॉन क्यों डिसाइड किया था? पावर की आइडिया तो ठीक था, सुजलॉन कैसे जीरो इन करा?
जी सर, टाटा पावर में भी मैंने इन किया था, बट वो बहुत स्लो मूविंग था, तो इतना पेशेंस था नहीं मेरे अंदर, तो मैंने उसमें एग्जिट किया एंड देन मुझे लगा
और अब टाटा पावर फट गया है।
<laughs> यस
देखा आपने टाटा पावर को?
जी, थ्री थ्री ट्वेंटी चल रहा है अभी उसका प्राइस।
तो हो सकता है सुजलॉन जब आप एग्जिट करो तब चले।
<laughs>
ये रिटेल के साथ हमारे साथ ऐसे ही होता है, जब हम लेके बैठते हैं तो नहीं चलता है। पर ये नहीं है कि सुजलॉन ने परफॉर्म नहीं करा, सुजलॉन ने आपकी एंट्री से पहले बहुत गजब का परफॉर्म कर रखा है।
हाँ हाँ, अप टू फोर्टी फोर तक परफॉर्म किया, तो मैंने सोचा और वेट कर।
एग्जैक्टली सिंगल डिजिट वाला फटते फटते 40 प्लस पे चला गया था। अब थोड़ा सा कंसोलिडेट हो रहा है, थोड़ा सा ठंडा पड़ रहा है।
हाँ जी,
सतपुते साहब क्या करूं, तो मैंने मोमेंटम प्ले करना चाहता था और जब मैं घुसा तभी मामला अटक गया।
तो मैं वही
क्या करना चाहिए सुजलॉन में? आप बोलोगे तो ऐड करना है तो ऐड भी करूंगा, होल्ड करना है होल्ड करना है तो होल्ड करूंगा, जो आपको कहे। मेरे तो भाव निकले और मुनाफा आ जाए बढ़िया, ये एम है।
आशीष जी देखिए, दो एज ए इन्वेस्टर देखिए हम यही देखते हैं कि whether he is a short term investor, whether he is a medium term investor और whether he is a long term investor. तो देखिए शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर के हिसाब से अगर आप देखें तो दस रुपए वाली चीज आज जब अड़तीस चालीस रुपए पे चलती है तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर तो आउट होगा। तो यहाँ पे छोटी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है थर्टी फाइव के लेवल तक, thirty four, thirty five. At present it is at thirty eight, तो चार पांच रुपए भी अगर आप पकड़ो तो दस पंद्रह टके का यहाँ पे करेक्शन। तो वो जो करेक्शन है वो करेक्शन होगा मीडियम टर्म के लिए एंट्री पॉइंट। और इसके बाद जो टारगेट आना चाहिए, देखिए मीडियम टर्म मैं जब कहूंगा तो कम से कम एक साल का होराइजन रखेंगे यहाँ पे, क्योंकि एक साल का होराइजन अगर हम रखेंगे तो प्रोबेबली ये 72 से लेके 85, तो ऐसे दो टारगेट्स यहाँ पे आते हैं अगर आप ईयरली चार्ट देखते हो तो। तो काउंटर देखिए मीडियम टर्म के हिसाब से अगर देखना है तो बाय ऑन डिप होगा, लेकिन शॉर्ट टर्म के हिसाब से अगर आपने लिए, लिया है तो यहाँ पे मुझे लगता है एक बार के लिए मुनाफा बांधे।
तो क्या जल्दी है, आपने ऐसे टारगेट बोल दिए कि मौजमा मैम रुक जाएंगी, दिक्कत क्या है, है ना मौजमा मैम?
बिल्कुल सर, बिल्कुल रुक जाएंगे।
लो खत्म बात, इतने बढ़िया टारगेट बता दिए, चलिए फिर तो टेंशन नहीं। और सुजलॉन को लेकर तो सबके जहन में कोई ना कोई क्वेरी है। जब हम लोग सोशल मीडिया को खोलते हैं लाइव के लिए तो बहुत लोग सवाल पूछते हैं, भाई सबके लिए है, शॉर्ट टर्म में इस तरह का पेन आ सकता है, मीडियम टर्म एक साल का टाइम होराइजन, शायद यहाँ से अच्छे खासे सुजलॉन टारगेट्स डिलीवर करने का दमखम दिखा रहा है चार्ट्स पे। ललिता मैम अगला सवाल।
सर मेरे इन्फीबीम लिए हुए सेट तीन हज़ार ट्वेंटी फोर रुपीज़ से।
इन्फीबीम एवेन्यूज चौबीस, यहाँ पे ये ये किसका आइडिया था?
हम्म। सर ये भी मेरे फादर इन लॉ का ही था।
यहाँ तो फंस गया मामला, दो ढाई रुपए नीचे ही चल रहा है। कितना टाइम होगा लिए हुए?
ये मेरे को लास्ट एक साल हो गया।
सतपुते साहब एक साल से कमा के नहीं दे रहा है, क्या करना है?
हाँ आशीष जी देखिए, मेरे हिसाब से ये कंसोलिडेट हो रहा है 20 और 22, तो हमारा स्टॉप लॉस होगा 19 का। सो 19 के स्टॉप लॉस के साथ आप बने रहे। जैसे ही 22 का लेवल निकलेगा उसके बाद मुझे लगता है कि इसका टारगेट जो अनफोल्ड होगा वो कम से कम रहेगा 28 से 30। तो इससे क्लियर कट आप कह सकते हैं कि क्लियर बाय बनेगा 22 के ऊपर, लेकिन चूँकि आपने लिया है तो बने रहे 19 के स्टॉप लॉस के साथ।
उन्नीस का स्टॉप लॉस लगाएँ। ये सब कुछ फादर इन लॉ के कहने पे कर रहे हो, हस्बैंड वाला आइडिया एक भी पैसा नहीं लगाया क्या
नहीं सर, उनको टाइम बहुत कम मिलता है, मैं नाइन्टी नाइन परसेंट उनके साथ ही बैठी रहती हूँ उन सब चीज़ के लिए।
फादर इन लॉ के साथ? ठीक है। नुपुर मैम अगला सवाल।
Yes, sir. Uh, I have 40 shares of Lakshmi Organic on uh, 278 in 278. So same question, what to do?
hmm, हाँ नहीं ठीक है, लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स मेरे भाव पे खड़ा हुआ है। नुपुर मैम हमने तो लॉन्ग टर्म के लिए लिया है या कुछ और मन था?
Sir, long term के लिए सोचा था.
सबसे साहब भाव टू भाव खड़ा हुआ है। कितना टाइम हो गया नुपुर मैम लिए हुए?
जी
Sir, around three months.
हाँ कंसोलिडेट कर रहा है और स्पेस की सारी कंपनी ज़्यादातर सतपुते साहब कंसोलिडेट कर रही है पिटने के बाद। क्या करूं लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स में, बने रहूं?
आई थिंक uh, बने रहना चाहिए क्योंकि चार्ट में वही कहीं दिक्कत नहीं है, कंसोलिडेशन है, ये अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स के ऊपर खड़ा है, 200 डीएमआर 270 के आसपास है, तो 278 पे ये फिलहाल ट्रेड हो रहा है। तो आप कह सकते हैं कि ये जनरली काउंटर कंसोलिडेट होता है, ये इसके लिए अच्छा होता है क्योंकि बाद में जो मुंह आता है आशीष जी वो बाद में कैच नहीं होता। मेरे हिसाब से उनका स्टॉप लॉस होना चाहिए 260, 260 के स्टॉप लॉस के साथ होल्ड योर लॉन्ग पोजीशन। मुझे लगता है जैसे ही 290 का लेवल कटेगा, ब्रेकआउट मिलेगा, ये जाएगा कंप्लीटली 340 तक। तो मेरे हिसाब से काउंटर अच्छा है, लेकिन हालांकि कंसोलिडेशन में है तो इट्स अ होल्ड।
बिल्कुल ठीक। मौसमा मैम अगला सवाल।
सर uh, मुझे नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि लाइक आई टोल्ड यू कि मेरी अभी रिसेंटली एक डॉटर हुई है, तो मैं उसके लिए इन्वेस्ट करना चाहती हूँ। तो अभी उसके लिहाज से जो डिफेंस है, अभी तो थीम जो चल रही है वो डिफेंस में चल रही है, बहुत मुझे पसंद है, तो मैं लेकिन लॉन्ग रन के लिए रखना चाहती हूँ फॉर हर बेटर एजुकेशन। तो उसके प्रोस्पेक्टिव से मैं किसमें इन्वेस्ट कर सकती हूँ, किस थीम में, लाइक डिफेंस है या सेक्टर और एनी कैप, मिड कैप और लार्ज कैप?
ये तो बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला काम दे दिया है सतपुते साहब आपको मौसमा ने।
<laughs> सही में
निफ्टी ईटीएफ में लगा रखा है क्या मौसमा? एसआईपी वगैरह कर रखा है?
एस आई पी मैंने कुछ लार्ज कैप ले रखी है, उसमें मैं मंथली इन्वेस्ट करती हूँ, जैसे स्कैफलर में कर रही हूँ अभी रिसेंटली। बट मुझे उसमें ये लगा कि लास्ट ईयर स्कैफलर ट्वेंटी सेवन पे गया था, अभी फिर वहीं पे आया।
हम्म।
अगर मैं लॉन्ग रन के लिए रखती हूँ तो उसमें मैं कहाँ पे देख सकती हूँ?
हाँ, बहुत लॉन्ग रन के लिए निफ्टी का ईटीएफ तो बेस्ट है, बाकी तो सतपुते साहब बताएंगे। सतपुते साहब, बढ़िया पेडिग्री वाले जो कन्विक्शन हो, आप भी कोर लॉन्ग पोर्टफोलियो में होल्ड करते हो, जो मौजमा आने वाले नियर टर्म के लिए एटलीस्ट पाँच दस साल की विजिबिलिटी अभी नजर आ रही है। मौजमा, इसका मतलब ये नहीं होता कि हम रिव्यू ना करें, कॉन्स्टेंटली पढ़ते रहें, कुछ बिगड़ गया माहौल तो कॉल लेना पड़ेगा, लेकिन एज ऑन डेट सतपुते साहब कोई बढ़िया पेडिग्री के स्टॉक जो रडार में हो आपके?
बिल्कुल।
आशीष जी देखिए, अगर पोर्टफोलियो की बात करें तो मुझे लगता है एक काउंटर जो, दो काउंटर इनफैक्ट मुझे जो अच्छे लगते हैं, फर्स्ट बीईएल भारत इलेक्ट्रॉनिक्स, हालांकि चला है लेकिन जो चार्ट सजेस्ट करता है कि यहाँ पे हर डिप पे बाइंग होती है तो 150, 160 ये रेंज है जहाँ पे आपको थोड़ा थोड़ा करके शिफ्ट करना है। मेरे हिसाब से 200 प्लस तो आराम से जाएगा। एट द सेम टाइम चूंकि वो लॉन्ग टर्म की बात करते हैं, क्योंकि मेरे पास <laughs> मेरे भी बेटी है तो मैं यही सोचता हूँ कि अगर मेरे बेटी के लिए कुछ लेना है तो मैं क्या लेके रखूंगा। तो देखिए मेरे हिसाब से आईटीसी, आईटीसी का स्ट्रक्चर बहुत बढ़िया है, आरटीसी में अच्छा मूव मिला है, उसके बाद ये कंसोलिडेट हो रहा है, तो ये जो 430, 440 या लेवल है, ये इसमें आईटीसी आप बाय करके छोड़ दे। मेरे हिसाब से आईटीसी के बहुत बढ़िया टारगेट्स आएंगे, कम से कम 600, 650 के बड़े टारगेट्स अनफोल्ड हो रहे हैं। तो आईटीसी एक ऐसा रहेगा जहां पे आपको एक स्टेबिलिटी भी मिलेगी और वोलाटिलिटी से भी आप थोड़ी बचे रहेंगे।
ओके, ये है सतपुते साहब की प्रिफर्ड आइडियाज। इस नोट पर एक काम करा जाए, ललिता मैम, नुपुर मैम, मौजमा ji, thank you so much जुड़ने के लिए, अपनी क्वेरीज इस प्लेटफॉर्म पर रेज करने के लिए, और सतपुते साहब सारी क्वेरीज बढ़िया तरीके से सॉल्व करने के लिए आपका धन्यवाद। ब्रेक ले रहा हूं, ब्रेक के उस पर लौटेंगे, एक क्विक मार्केट चेक। ब्रेक के बाद आप सबका स्वागत है। ब्रॉडर मार्केट दिखाता हूं आज सुबह से, वो तो फिर भी बेहतर स्थिति में। हाँ, ये बात है कि शुरुआती जो ब्रेथ बन जाती है वो सस्टेन नहीं होती, लेकिन अभी भी हेल्दी। मिड कैप्स आधा परसेंट ऊपर, ब्रेथ एडवांसेस के बढ़िया फेवर में। ये बेसिकली कह लीजिए फाइव इज टू थ्री का रेशियो हो गया, तीन गिर रहे हैं तो उसके सामने पांच स्टॉक्स बढ़त के साथ ट्रेड कर रहे हैं।
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।